सभी बच्चों को रानी आंटी की ओर से जय मसीह की। मैं परमेश्वर पर भरोसा रखते हुए पूरे विश्वास के साथ कह सकती हूँ कि आप सब बहुत खुश होंगे, बहुत अच्छे होंगे, क्योंकि प्रभु हम सबको संभालते हैं और सुरक्षा देते हैं। बच्चों, आज हम उस घटना को देखने जा रहे हैं जब इस्राएली मिस्र की गुलामी से निकलकर मिस्र को छोड़कर बाहर निकले, क्योंकि परमेश्वर ने उन्हें एक बड़ी प्रतिज्ञा की थी कि कि उन्हें प्रतिज्ञा के देश कनान को पहुंचाएगा। कनान एक समृद्ध और बहुत ही सुंदर देश था। वे लोग जब कनान के लिए निकले तो परमेश्वर की आज्ञा के अनुसार वे लोग सीनै पर्वत के आसपास अपने डेरों को डाले। बच्चों, आपको बता दूं कि मूसा उनकी अगुवाई कर रहे थे, मतलब मूसा की लीडरशिप में वे लोग कनान की ओर प्रस्थान किए हुए थे। अब वे लोग सीनै पर्वत के आसपास ठहरे हुए थे। उस समय मूसा सीनै के पर्वत के ऊपर चढ़े कि वे परमेश्वर से बातचीत करें।
आपको पता है बच्चों, परमेश्वर ने मूसा से बातचीत किया और इसराइलियों के लिए बहुत सारी व्यवस्थाओं को बताया और कहा कि उन्हें जब वे मानेंगे तो वो उनकी निज प्रजा ठहरेंगे,
अर्थात परमेश्वर के जन कहलाएंगे। और परमेश्वर अपने खुद के लोगों के लिए बहुत सारी प्रतिज्ञाएं की है और उन प्रतिज्ञाओं को परमेश्वर पूरा भी करते हैं। बच्चों, हमारा परमेश्वर कभी नहीं बदलने वाले परमेश्वर है। जो प्रतिज्ञाएं परमेश्वर ने इसराइलियों के लिए की है वही हमारे लिए भी, वही प्रतिज्ञाएं परमेश्वर आज भी हमारे लिए पूरा करते हैं। और भी बातें जो इसराइलियों के लिए थी परमेश्वर ने मूसा से इस पर्वत पर कही, और इसके लिए लोगों को तीन दिन तक अपने आप को पवित्र और शुद्ध रखने को कहा। और परमेश्वर ने मूसा से यह भी कहा कि कोई भी पर्वत के पास ना आए, सभी पशुओं को भी उस पर्वत से दूर रखा जाए। और मूसा ने पर्वत से उतरकर नीचे आए और इसराइलियों से इन सब बातों को कहा जो परमेश्वर ने मूसा से कहा था। लोगों ने मूसा की बात को ध्यान से सुना और उन्होंने उसी प्रकार से किया जैसे परमेश्वर ने उनके लिए आज्ञाएं दी थी, और पशुओं के लिए बाड़ा बनाए ताकि पशु पर्वत के पास ना जाए। और उन्होंने शुद्ध करने के रीति के अनुसार अपने आप को शुद्ध किया, क्योंकि परमेश्वर ने मूसा को यह आज्ञा दी थी कि लोगों के पास जा, उन्हें आज और कल पवित्र करना और वे अपने वस्त्र धो ले और वे तीसरे दिन तक तैयार हो जाएं, क्योंकि तीसरे दिन यहोवा सब लोगों को देखते सीनै पर्वत पर उतर आएंगे। बच्चों, जो भाग हम अभी देख रहे हैं वह निर्गमन 19 अध्याय का है। आप लोग अवश्य निकाल कर इसे बाइबल से स्वयं पढ़ें। जब आप स्वयं इसे पढ़ेंगे तो आपको और भी बातें सीखने को मिलेंगी। हाँ बच्चों, इसराइलियों ने इसी प्रकार से अपने आप को तैयार किया और बड़े डर और भय के साथ परमेश्वर के सीनै पर्वत पर उतरने का इंतज़ार करने लगे। बच्चों, इस घटना का वर्णन मैं स्वयं बाइबल से पढ़कर वचनों के द्वारा आपको बताना चाहूँगी, जो 16 वचन से लेकर आगे दिया हुआ है। जब तीसरा दिन आया तब भोर होते ही बादल गरजने और बिजली चमकने लगी और पर्वत पर काली घटा छा गई। फिर नरसिंगे का बड़ा भारी शब्द हुआ और छावनी जिसने छावनी में जितने लोग थे सब कांप उठे। तब मूसा लोगों को परमेश्वर से भेंट करने के लिए छावनी से निकाल ले गया और वे पर्वत के नीचे खड़े हुए। और यहोवा जो आग में होकर सीनै पर्वत पर उतरा, इस कारण समस्त पर्वत धुएं से भर गया और उसका धुआं भट्टे का सा उठ रहा था और समस्त पर्वत बहुत कांप रहा था।
हाँ बच्चों, यह हमारे परमेश्वर जो सर्वशक्तिमान एकमात्र जीवित परमेश्वर है, उसकी उपस्थिति है और इसकी उपस्थिति इसी प्रकार से होती है। इसलिए हम हमेशा उसके अधीनता में डर, भय और भक्ति के साथ अपने जीवन को बिताएं।
आपको पता है बच्चों, सीनै पर्वत से परमेश्वर ने जो वचन कहे वो हमारे बीच में दस आज्ञाओं के रूप में पाया जाता है। उन दस आज्ञाओं को परमेश्वर ने सीनै पर्वत से लोगों के लिए कहा। यह दस आज्ञाएं मसीह जीवन का सार है। ये हमें सामाजिक, नैतिक और आत्मिक उन्नति में हमारी अगुवाई और मदद करते हैं। इसलिए इन वचनों को हम याद कर लें और इसके अनुसार हम चलने की पूरी कोशिश करें और परमेश्वर से प्रार्थना करें कि हम इन्हें पालन कर सकें। बच्चों, बाइबल में निर्गमन की पुस्तक 20 अध्याय के पहले वचन में इस प्रकार से लिखा है, तब परमेश्वर ने ये वचन कहे,
तू अपने लिए कोई मूर्ति खोदकर ना बनाना।
मुझे छोड़ दूसरे को ईश्वर करके ना मानना। तू अपने परमेश्वर का नाम व्यर्थ ना लेना। तू विश्राम दिन को पवित्र मानने के लिए स्मरण रखना। तू अपने पिता और माता का आदर करना। तू खून ना करना। तू व्यभिचार ना करना।
तू चोरी न करना। तू किसी के विरुद्ध झूठी साक्षी न देना। तू लालच न करना। हाँ बच्चों, परमेश्वर ने मूसा के द्वारा सीनै पर्वत पर इस्राएलियों के लिए ये व्यवस्था या नियम दिए हैं और यही व्यवस्था हमारे जीवन में भी लागू होती है और हमें इसे ज़रूर याद करना चाहिए और इसे अपने जीवन में पालन भी करना चाहिए। मूसा नबी परमेश्वर के द्वारा ठहराए गए एक पवित्र जन थे, जिन्होंने बहुत अच्छे से परमेश्वर जैसा जैसा अगुवाई किया उस प्रकार से इस्राएलियों को मिस्र से छुड़ाकर कनान पहुंचाने तक उनकी अगुवाई की। परमेश्वर उनके जीवन के द्वारा हमें यही सिखाते हैं कि हम भी हमेशा मूसा की तरह प्रभु की आज्ञाओं को पालन करने वाले और उनकी अगुवाई में चलने वाले बने। मूसा परमेश्वर की आज्ञा पालन और उनकी अगुवाई में कुशल नेतृत्व करने के कारण इस्राएली लोग प्रतिज्ञा के देश कनान में पहुंचकर खुशी से अपने जीवन को बिताने में और कनान में अपने अधिकार को पाने में सफल रहे। परमेश्वर ऐसा जीवन प्रत्येक को दे। जब हम परमेश्वर की आज्ञा अनुसार चलते हैं तो हम दूसरों के लिए भी आशीष का कारण बनते हैं। गॉड ब्लेस यू बच्चों। प्रभु के बड़े नाम की स्तुति हो।